दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल उन्नीस सौ छियानवे में रिलीज हुई अजय देवगन और mithunchakraborty की Jung, साल उन्नीस सौ पचानवे में रिलीज हुई सलमान खान की Veergati और साल उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई सुनील शेट्टी की अंत फिल्म के बारे में हम बात करेंगे। इन तीनों फिल्मों के Box office कलेक्शन के बारे में, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में और साथ ही साथ आपको ये भी बताने वाला हूं कि इन तीनों फिल्मों में कौन सी फिल्म आगे रही थी और किस फिल्म ने मारी थी बाजी। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं फिल्म अंत की। तो 10 जून उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई थी ये फिल्म। सुनील शेट्टी, सौम्य अली और परेश रावल इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था संजय खन्ना ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को अशोक होंडा ने। म्यूजिक दिया था इस फिल्म को आनंद मिलिंद ने और तकरीबन 2 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने Box office इंडिया पर 4 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 7 करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक एक्शन फिल्म थी और फिल्म Box office पर हिट साबित हुई थी। अब अगर बात करें Veergati फिल्म की तो ये फिल्म रिलीज हुई थी 29 सितंबर उन्नीस सौ पचानवे में। सलमान खान, अतुल अग्निहोत्री, दिव्या दत्ता और सुदेश बेरी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म, फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था के के सिंह ने और म्यूजिक दिया था इस फिल्म को आदेश श्रीवास्तव ने। तकरीबन 4 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने Box office इंडिया पर 5 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 9 करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म Box office पर एवरेज साबित हुई थी। चलिए बात कर लेते हैं Jung फिल्म के बारे में। तो ये फिल्म रिलीज हुई थी 19 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे में। अजय देवगन, mithunchakraborty और रंभा इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था टी रामाराव ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को राजीव कुमार ने। म्यूजिक दिया था इस फिल्म का नदीम श्रवण ने और तकरीबन 4 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने Box office इंडिया पर 6 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 9 करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म थी और फिल्म Box office पर एवरेज साबित हुई थी। तो दोस्तों अब अगर बात की जाए बाजी की तो Jung 1996 की एक एवरेज फिल्म थी। इसके अलावा Veergati साल उन्नीस सौ पचानवे की ये भी एक एवरेज फिल्म थी। लेकिन यहाँ पे इन तीनों फिल्मों में जो विनर रही वो थी सुनील शेट्टी की अंत। ये फिल्म साल उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई और अपने बजट से इस फिल्म ने दोगुना कारोबार किया और फिल्म Box office पर हिट रही। दर्शकों ने इस फिल्म को काफी पसंद किया। लेकिन दोस्तों आपको इन तीनों फिल्मों में कौन सी फिल्में सबसे ज्यादा पसंद, कमेंट में जरूर बताइएगा।